हेलो स्टूडेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पूनम मैम्रा दोर में कैसे हो आप सब आई होप आप सभी अच्छे से होंगे आज हम क्या करेंगे आज हम आपकी सेवन्थ क्लास की मैट्स की बुक का चैप्टर नमबर फोर सिंपल एक्वेशन की एक्सरसाइज 4.1 सॉल्व करेंगे तो आईए देखते हैं कॉशन नमबर बन क्या दिया हुआ है complete the last column of the table तो यह जो आपकी table दी हुई है इसमें हमें जो आपका last column है उसे fill up करना है तो देखिए हमें उसमें क्या fill up करना है तो इन्होंने क्या कहा है कि जो इन्होंने आपके variables की values दी हुई है अगर आप उन्हें equation में put करते हैं यानि equation में कहां पर put करनी है left hand side put करनी है अगर वहाँ पर variables की value put करने के बाद जो is equal to के बाद जो right hand side में answer दिया हुआ है अगर आपका वही answer आता है तो आपकी दोनों sides equal है यानि यह जो आपकी variable की value दी हुई है यह बिल्कुल ठीक दी हुई है तो हमें यहाँ पर अगर आपका answer ठीक आता है तो yes लिखना है नहीं तो no लिखना है तो आईए इन equations को solve करते हैं first equation देखिए आपकी क्या दी हुई है x plus 3 is equal to 0 और यह जो x की value 3 दी हुई है इसे कहां पर put करना है जो आपके left hand side में x plus 3 है वहाँ पर x की जगे हमें put करनी है तो हमें कौन सी side solve करके देखना है left hand side तो हम लिखेंगे left hand side is equal to x plus 3 तो अब हमें क्या करना है यहाँ पर जो 3 है इसे x की जगे लिखना है और बाकी सारा as it is आपको लिखना है उसके बाद देखिए 3 plus 3 कितना होता है 6 तो हमारी कितनी value आई है left hand side की 6 आई है और देखिए right hand side की कितनी value है 0 तो क्या left hand side right hand side के equal है नहीं है क्योंकि 0 or 6 equal नहीं है तो हम यहाँ क्या answer लिखेंगे no तो देखिए second part देखते है आपके वही equation दी हुई है x plus 3 is equal to 0 तो अब की बार हमें x की value क्या put करनी है 0 तो हम कौन से side लेंगे हम left hand side लेंगे और उसे solve करेंगे तो lhs is equal to x plus 3 is equal to तो हम क्या करेंगे x के जगे हमें 0 को रखना है तो हम यहाँ पर x के जगे 0 लिखेंगे और fit plus 3 as it is लिखेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे 0 में 3 को add करेंगे तो कितना आएगा 3 और जो हमारी rhs है वो कितनी दी हुई है 0 तो हम यहाँ लिखेंगे rhs is equal to 0 तो क्या हमारी जो lhs का answer आया है 3 और जो हमारी rhs है 0 वो equal है नहीं है तो हम लिखेंगे 3 is not equal to 0 यानि lhs is not equal to rhs तो यह जो आपके variable x की value 0 दी हुई है यह हमारी equation को satisfy नहीं करती है तो हम यहाँ लिखेंगे no तो देखिए आपके फिर से third part में वही equation दी हुई है x plus 3 is equal to 0 और अब की बार हमें जो आपका variable x है उसकी value put करनी है minus 3 तो जहाँ पर आपका x है वहाँ पर हमें minus 3 लिखना है तो अब देखिए हम left hand side को लेते हैं x plus 3 तो जहाँ पर आपका x है वहाँ पर लिखें minus 3 और बाकी सारा as it is जब हम numbers को add या subtract करते हैं तब हम उनके sign को देखते हैं देखिए number के sign उनके आगे होते हैं करेंगे sign को छोड़ कर जिस number की value ज्यादा है उस number में से छोटे वाले number को subtract करेंगे और एक जैसे number है तो उन्हें cut कर देते हैं लेकिन अगर numbers के sign सेम है जैसे इस 3 का minus है और इस 3 का भी minus होता तब हम क्या करते दोनो numbers को add करते और जो answer आता उसके साथ इन numbers का sign आ जाता तो minus 3 से plus 3 cut हो जाएगा तो आपका answer कितना आएगा 0 यानि 3 में से 3 गया 0 तो देखें यहाँ पर आपकी RHS कितनी है वो भी है 0 तो क्या 0 0 के equal है yes तो हम यहाँ लिखेंगे 0 is equal to 0 यानिके LHS is equal to RHS जो आपके value थी minus 3 उसने इस equation को satisfied किया है तो हम यहाँ लिखेंगे yes आईए अब हम fourth part पर चलते हैं fourth part क्या दिया हुआ है x minus 7 is equal to 1 और जो आपका x variable है उसकी value आपको कितने put करनी है 7 तो आईए इसको solve करते हैं हमें left hand side लेनी है तो left hand side कौन सी है x minus 7 तो अब हम क्या करेंगे जहाँ पर x है वहाँ पर हमें 7 रखना है और इस equation को हम solve करेंगे तो अगर आपका answer 1 आता है तो आप इस column में लिखेंगे yes और अगर नहीं आता तो आप लिखेंगे no तो चलिए x के जगे हम 7 put करते है यहाँ पर हमने 7 लिखा और minus 7 as it is लिखेंगे तो कितना आएगा 7 में से 7 गया 0 और हमारी RHS कितनी थे जो right hand side है वो थी हमारी 1 तो क्या 0 1 के equal है 0 1 के equal नहीं है यानि LHS is not equal to RHS तो अब हमारा यह जो variable x की value जो 7 दी हुई है वो हमारी equation को satisfy नहीं करती है हम यहाँ क्या लिखेंगे no fifth part में भी वह equation दी हुई है x minus 7 is equal to 1 और हमें x के value क्या put करनी है 8 तो यहाँ पर हम left hand side लेंगे is equal to क्या है आपकी left hand side x minus 7 तो अब हमें x की जगे क्या लिखना है 8 तो हम लिखेंगे 8 minus 7 as it is आएगा उसके बाद 8 में से 7 गया 1 और हमारी rhs कितनी है 1 तो देखें हमारी जो lhs है वो rhs के बिलकुल equal आई है तो हम क्या लिखेंगे 1 is equal to 1 that is lhs is equal to rhs तो हम यहाँ लिखेंगे yes तो देखें हमारे sixth part में क्या equation दी हुई है 5x is equal to 25 तो हमें फिर से क्या करना है हमें lhs लेनी है तो lhs कितनी है आपकी 5x जब एक number और variable साथ में लिखे होते है तो इसका meaning होता है कि वापस में multiply हो रहे है तो हम क्या करेंगे 5x से multiply हो रहा है तो हमें 5 को किस से multiply करना है x की जगे हमें 0 लिखना है तो हम लिखेंगे 5 multiply 0 तो कितना आएगा 0 और हमारी rhs कितनी है 25 तो क्या 0 25 के equal है नहीं है तो हम लिखेंगे lhs is not equal to rhs तो यहाँ पर जो x की value दी हुई है 0 वो हमारी इस equation को satisfy नहीं करती है तो हम यहाँ क्या लिखेंगे no तो आईए 7th part पर चलते है वही equation है आपके फिर से 5 x is equal to 25 तो अब की बार x की value हमें क्या put करनी है 5 तो हम फिर से lhs लेंगे कितनी है 5 x यानि 5 x से multiply हो रहा है तो हमें 5 को किस से multiply करना है 5 से तो यहाँ 5 multiply 5 लिखेंगे is equal to 25 तो देखें हमारा lhs 25 आया है और हमारा rhs कितना है वो भी 25 है तो यहाँ लिखेंगे rhs is equal to 25 25 is equal to 25 तो हम क्या लिखेंगे lhs is equal to rhs तो हम यहाँ क्या लिखेंगे yes तो चलिए 8th पार्ट पर चलते है 5x is equal to 25 फिर से आपके वह equation है तो अब फिर से हम क्या करेंगे हम lhs लेंगे कितनी है 5x है तो अब की बार हमें x की value क्या put करनी है minus 5 तो यहाँ में 5 को किस से multiply करना है minus 5 से तो देखिए जब हम multiply करते है two numbers को तो सबसे पहले उनके signs को multiply करते है तो देखिए इस 5 का क्या sign है minus है और इस 5 का plus है जब किसी number के आगे कोई sign नहीं होता तब उस number का sign plus होता है तो देखिए सबसे पहले sine को multiply करेंगे plus minus minus फिर numbers को करेंगे 5500, 25 तो हमारे ये minus का 25 आया है और हमारी RHS क्या है 25 तो क्या minus 25 25 के equal है नहीं है यानी हमारी जो LHS आई है minus 25 वो हमारी RHS के equal नहीं है क्योंकि ये minus का 25 है और हमारी RHS में plus का 25 है तो हम यहां लिखेंगे no तो आईए ninth part देखते हैं m by 3 is equal to 2 यानि m 3 से divide हो रहा है और m की जो value है वो कितनी रखनी है हमें minus 6 तो हमें LHS लेनी है तो LHS में है m by 3 यानिके m की जगह में रखना है minus 6 divide में 3 तो देखें minus 6 को हमें 3 से cut करना है तो 3 वन जा 3 और 3 तू जा 6 और यह जो minus है यह 2 के साथ रहेगा तो कितना answer आएगा minus 2 और हमारी RHS कितनी है वो है 2 तो देखें यह minus का 2 है और RHS में plus का 2 है तो हमारी तो minus 2 is not equal to plus 2 तो हमारी जो LHS है is not equal to RHS तो हम यह लिखेंगे no तो आईए हम 10th part पर चलते हैं वही equation आपकी फिर से दी हुई है M by 3 is equal to 2 तो अब की बार जो variable M है उसकी value हमें क्या रखनी है 0 रखनी है तो चलिए इसे solve करते हैं LHS कितनी है आपकी? M by 3 तो हम यह लिखेंगे M by 3 is equal to M की जगा में 0 रखना है यानि 0 by 3 तो 0 का में 3 से divide करना है तो कितना आएगा? 3 0 तो 0 तो यहाँ पर आपका 0 आएगा जब हम 0 को किसी number से multiply यह डिवाइड करते हैं तब आंसर 0 ही आता है तो हमारी RHS कितनी है? 2 तो देखें क्या 0 2 के equal है तो 0 is not equal to 2 यानि LHS is not equal to RHS तो हम यह लिखेंगे 9 तो आईए 11 पार्ट देखते हैं क्या दिया हुआ है फिर से वह equation है तो इसे हम solve करते हैं LHS लेनी है हमे M by 3 तो अब हमें क्या करना है? M की जगा में क्या value रखनी है? आप पर 6 लिखेंगे और divide में 3 आपका आएगा तो अब क्या करेंगे हम 6 को 3 से divide करेंगे तो 3 बंजा 3, 3 तूजा 6 तो कितना answer आया है? 2 आया है तो हमारी RHS में क्या दिया हुआ है? 2 तो देखें LHS और RHS हमारी दोनों सेम है यानि 2 is equal to 2 यानि LHS is equal to RHS तो हम क्या लिखेंगे आप पर? Yes तो चलिए second question पर चलते हैं क्या दिया हुआ है? Check whether the value given in the brackets is a solution to the given equation or not तो हमें क्या करना है? जो आपके brackets में variables की values दी हुई है उन्हें equations में put करके ये देखना है कि आपकी जो LHS वाली side है उसका जो solve करके answer आएगा वो right hand side के equal है या नहीं तो इसमें भी आपको वैसे ही करना जैसे आपने first question में किया था तो देखिए कैसे करना है आपकी equation दी हुई है n plus 5 is equal to 19 और जो variable n है उसकी value हमें कितनी रखनी है? उसकी value हमें 1 put करनी है तो देखिए हम LHS लेंगे LHS कितनी है आपकी n plus 5 तो n की जगे हमें 1 रखना है तो हम लिखेंगे 1 तो देखिए LHS का अंसर 6 आया है तो क्या वो RHS के 19 के equal है? नहीं है तो हम लिखेंगे 6 is not equal to 19 यानि LHS is not equal to RHS तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? No n is equal to 1 is not a solution तो चलिए B part पर चलते हैं क्या equation दी हुई है? 7 n plus 5 is equal to 19 तो अब हमें जो variable n है उसकी value क्या put करनी है? minus 2 तो चलिए LHS को हम लेते हैं LHS is equal to 7 n plus 5 is equal to 7 n से multiply हो रहा है तो n के जगा में क्या रखना है? minus 2 यह नहीं 7 को हमें minus 2 से multiply करना है plus 5 as it is आएगा is equal to सबसे पहले हम signs को multiply करेंगे तो 7 का plus है और 2 का minus तो plus minus minus 7 to the 14 और फिर प्लस 5 आप ऐसे का इसा लिखेंगे? तो देखिए जब numbers को हमें add यह subtract करना होता है तब हम सबसे पहले उनके signs को देखते हैं तो देखिए 14 का है minus और 5 का है plus तो देखिए इनके sign बिल्कुल different है तो sign को छोड़ कर जो बड़ा number है उसमें से हम छोटे number को subtract करेंगे तो 14 बड़ा है तो 14 में से 5 गया 9 और answer के साथ sign किसका आएगा? जो बड़ा number था उसका आएगा तो 14 का था minus तो यहां पर minus आएगा यानि minus 9 और RHS कितनी है? 19 तो देखिए क्या minus 9 19 के equal है? No तो हम लिखेंगे LHS is not equal to RHS तो हम यहां पर क्या लिखेंगे? No N is equal to minus 2 is not a solution तो चलिए C पार्ट पर चलते हैं 7 N plus 5 is equal to 19 और अपके बार हमें N की value क्या put करनी है? 2 तो देखिए हम फिर से LHS को लेते हैं वही आपकी equation है 7 N plus 5 तो अब हम क्या करेंगे? N की जगह में क्या रखना है? 2 यानि हमें 7 को 2 से multiply करना है और plus 5 आप as it is लिखेंगे तो 7 to the 14 plus 5 तो 14 में 5 को add करेंगे कितना हैगा? 19 और हमारी RHS कितनी है? 19 तो देखिए हमारी LHS 19 और RHS 19 बिल्कुल एक्वल है तो हमें लिखेंगे LHS is equal to RHS और यहाँ पर लिखेंगे हम Yes N is equal to 2 is a solution चलिए D part देखते है 4P minus 3 is equal to 13A P equation दी हुई है और bracket में जो P की value है वो इन्होंने कितनी दी हुई है? तो चलिए हम LHS लेते है is equal to 4P minus 3 तो यहाँ पर 4P के साथ multiply हो रहा है यानि P की value हमें 1 पुट करनी है तो 4 multiply 1 minus 3 is equal to 4 ones of 4 minus 3 तो 4 में से 3 को subtract करेंगे तो 1 आएगा और हमारी RHS कितनी दी हुई है? 13 तो देखें हमारी LHS जो 1 है वो RHS 13 के equal नहीं है तो हम लिखेंगे LHS is not equal to RHS तो में लिखेंगे no P is equal to 1 is not a solution चलिए E part देखते है 4P minus 3 is equal to 13 वह equation है और P की value हमें क्या put करनी है minus 4 तो LHS लेते है is equal to 4P minus 3 is equal to 4 को P के साथ multiply करना है तो 4 multiply minus 4 minus 3 as it is आपका आ जाएगा उसके बाद numbers को multiply करना है यानि सबसे पहले उनके signs को multiply करना है तो 4 का sign है plus का और इस वाले 4 का है minus का तो plus minus minus 4 for the 16 minus 3 यहाँ पर लिखेंगे तो देखिए दोनों numbers जो 16 और 3 है उन दोनों के sign सेम है तो हम क्या करेंगे 16 और 3 को add करेंगे तो कितना आएगा 19 और answer के साथ sign किसका आएगा minus का क्योंकि इन दोनों का sign minus का है तो हमारी RHS इनोंने कितने दी हुई है 13 LHS is not equal to RHS और हम लिखेंगे no P is equal to minus 4 is not a solution तो चलिए F पार्ट पर चलते हैं 4P minus 3 is equal to 13 वही आपकी equation है और जो variable P है उसकी value हमें कितनी put करनी है 0 तो चलिए हम LHS लिखते हैं कितनी दी हुई है 4P minus 3 4P के साथ multiply हो रहा है यानि 4 को हमें 0 के साथ multiply करना है तो 4 multiply 0 और minus 3 आप as it is लिखेंगे is equal to 4 को 0 के साथ multiply करेंगे तो कितना आएगा 0 minus 3 is equal to तो देखें आपके पास 2 numbers है 0 और minus 3 तो sign को छोड़ कर जिस number की value ज्यादा होती है उस number में से हम छोटे number को subtract करते हैं तो 3 में से 0 को minus करेंगे आएगा 3 और answer के साथ sign किसका आएगा बड़े वाले number का यानि 3 का और वो है minus तो यहां पर आएगा minus 3 तो देखें क्या minus 3 हमारी RHS जो 13 दी हुई है उसकी equal है नहीं है तो हम लिखेंगे LHS is not equal to RHS यानि जो हमारी P की value 0 दी हुई थी वो इस equation को satisfied नहीं करती है हम लिखेंगे No P is equal to 0 is not a solution I hope आपको आज का lecture समझ आ गया होगा अगर कोई problem आती है तो मुझे comment करके ज़रूर पूछिएगा बाकी की questions हम अगले lectures में करेंगे अपनी सिहत का ख्याल रखिएगा Till then, goodbye, take care कि की उपकृत काल मुझे एल Wikipedia के उपकृताई झाल भूता zuरी अढना का chopped